Hello everyone, I am Aarti. I welcome you to my YouTube channel Aarti English Classes. आज अगेन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजेस। तो चलिए सबसे पहले हिंदी में देख लेते हैं कि हम कौन कौन से फ्रेजेस को कवर करेंगे, सो दैट आपको एक आइडिया लग जाए कि यस ये वीडियो कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। तो देखिए सबसे पहला फ्रेज है जो हम कवर करेंगे दैट इज़ ताक झांक करना। देखिए बहुत बार हम ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं कि आ, मेरे मामले में ताक झांक मत करो, तुम्हारी बहुत गंदी आदत है ताक झांक करने की, राइट, ऐसे सेंटेंसेस। नेक्स्ट है पंगा लेना, जैसे कि मुझसे पंगा मत लो, ठीक है, मुझसे पंगा लेना तुम्हें भारी पड़ जाएगा, अरे छोड़ो ना यार, उसकी तो आदत है पंगा लेने की, तुम क्यों उसकी बातों पे ध्यान दे रहे हो, है ना, ऐसे सेंटेंसेस। नेक्स्ट है अगर ऐसी बात है तो, अगर ऐसी बात है तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ, अगर ऐसी बात है तो मैं आज के बाद तुमसे बात नहीं करूँगा, अगर ऐसी बात है तो मैं ये नहीं करूँगा, मैं वो नहीं करूँगा। हम ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस बोल सकते हैं। नेक्स्ट है मजबूरी में, ठीक है, मैं मजबूरी में यहाँ आ रहा हूँ, मैं मजबूरी में पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं मजबूरी में ये सब कर रहा हूँ, तो राइट, ऐसे सेंटेंसेस। तो होप ये चार फ्रेजेस आज हम कवर करने वाले हैं एंड होप आपको आइडिया हो ही गया होगा कि ये कितने इंपॉर्टेंट है हमारी डेली कन्वर्सेशन में। तो चलिए देर नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बट हाँ, वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा सो दैट आप इनके यूज़ को भी अच्छे से समझ पाओ। तो चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। Let's begin. तो सबसे पहला फ्रेज देख लेते हैं, दैट इज ताक झांक करना, है ना। तो ताक झांक करने के लिए हम इंग्लिश में फ्रेज यूज करेंगे स्नूप राउंड, राइट। तो इसके लिए हम यूज करने वाले हैं स्नूप अराउंड। अब देखिए स्नूप को हम according to the tense use करेंगे। ये मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि ये फ्रेजेस है एंड स्नूप यहाँ पे वर्ब है जिस जिसका मतलब है ताका झांकी करना या ताक झांक करना। तो इसको हम अकॉर्डिंग टू द टेंस ही यूज करेंगे। मीन्स अगर आईएनजी लगानी है तो हम इसमें लगाएंगे, थर्ड फॉर्म फर्स्ट फॉर्म जो भी लगानी है इसी की लगाएंगे। तो चलिए पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है ताक झांक करने की आदत छोड़ दो, ठीक है। तो बात हो रही है यहाँ पे छोड़ने की, ठीक है, बात हो रही है छोड़ने की, और ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि इंपेरेटिव सेंटेंस हमेशा वर्ब से स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे हम वर्ब यूज करने वाले हैं स्टॉप, तो ये हो जाएगा स्टॉप। एंड ये भी याद रखिएगा कि स्टॉप के बाद अगर हमें कोई दूसरी वर्ब यूज करनी हो तो तब हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज करते हैं, मीन्स मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं। तो हमें दूसरी वर्ब यूज करनी है स्नूप, तो ये हो जाएगा स्टॉप स्नूपिंग अराउंड, राइट। तो ये सेंटेंस हो गया है स्टॉप स्नूपिंग अराउंड। तो ये हमने इंपेरेटिव के अकॉर्डिंग बना दिया। अब कहोगे कि मैम आदत तो आया ही नहीं, तो देखिए जब स्नूपिंग अराउंड है तो इसका मतलब यही है कि आदत ही है, ठीक है। या फिर इसको ऐसे कहते हैं stop the habit of snooping around, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर स्टॉप स्नूपिंग अराउंड ऐसे भी कर सकते हो। चॉइस इज योर्स, कैसे आप यूज करना चाहते हो। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है उसे ताक झांक करने की आदत है। तो ये जो सेंटेंस है ये है सिंपल प्रेजेंट टेंस का, जिसमें हम इजारम का यूज करते हैं। तो ये हो जाएगा, ये सेंटेंस हम दो तरीके से बना सकते हैं, दोनों तरीके मैं आपको बता देती हूँ। या तो देखिए जब भी ऐसी बात होती है कि आदत है तो इन द हैबिट ऑफ लगाया जाता है, ठीक है। जैसे कि मुझे पढ़ाने की आदत है, I am in the habit of teaching, ठीक है। उसे खेलने की आदत है, he is in the habit of playing. तो ऐसे हम सेंटेंसेस को बोलते हैं। या फिर अगर मैं कहूँ कि मुझे पढ़ाने की आदत है तो मैं ऐसे भी कह सकता हूँ I have the habit of teaching, तो ऐसे भी हम बना सकते हैं, राइट। तो हम इसको ऐसे ही बना लेते हैं कि उसे ताक झांक करने की आदत है, he is in the habit of snooping around, right. तो ये सेंटेंस हो गया he is in the habit of snooping around. और देखिए मैं आपको हजार बार ये बातें बता चुकी हूँ और अगेन मैं बता देती हूँ कि जब भी हमें प्रपोजिशन के बाद वर्ब यूज करनी होती है तो हम उसमें आईएनजी यूज करते हैं। बस टू एक ऐसी प्रपोजिशन है, अगर उसके बाद वर्ब हमें यूज करनी होती है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, अदरवाइज जितनी भी प्रपोजिशन है अगर उनके बाद वर्ब आती है तो वो मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म आती है, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। तो या फिर हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं, he has the habit of, he has the habit of snooping around, जैसा आपका मन करे आप वैसे यूज कर सकते हो इसको। और अगर यही सेंटेंस पास्ट का हो जाता तो हम यहाँ पे वॉज वर यूज कर देते, तो ये होता है जैसे कि उसे ताक झांक करने की आदत थी तो he was in the habit of snooping around, right, इस तरीके से। नेक्स्ट देखिए, तुम मेरे मामले में ताका झांकी क्यों कर रहे हो। अब देखिए ये सेंटेंस हो गया है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का, एंड प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में हम इजारम का यूज करते हैं और वर्ब में लगाते हैं आईएनजी। अब यहाँ पे ताका झांकी क्यों कर रहे हो, ठीक है, तो ये हो जाएगा why are you snooping around into my matter, right. तो सेंटेंस हो गया you why are you snooping around into my matter, तुम मेरे मामले में ताका झांकी क्यों कर रहे हो। तो होप ये समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट फ्रेज। नेक्स्ट फ्रेज है पंगा लेना। पंगा लेने के लिए हम फ्रेज यूज करते हैं मैसअप, राइट। तो इसके लिए हम फ्रेज यूज करने वाले हैं मैसअप, और मैसअप के बाद हम विद का यूज करते हैं। एक्चुअली क्या हमें किसी से तो पंगा लेना ही है ना, ठीक है। तो जब बस मैं इसके साथ लिख भी देती हूँ कि मैसअप विद, राइट। तो मैसअप विद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पहला एग्जांपल देख लेते हैं कि मुझसे पंगा मत लो। अब इंपेरेटिव सेंटेंस में बहुत बार बता चुकी हूँ कि अगर इंपेरेटिव सेंटेंस नेगेटिव होता है तो डोंट से हम सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं, तो ये हो जाएगा don't mess up with me, right. तो ये सेंटेंस हो गया है don't mess up with me, मुझसे पंगा मत लो। नेक्स्ट सेंटेंस है मुझसे पंगा लेना तुम्हें भारी पड़ेगा, राइट। अब देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस है, विल शैल का यूज करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, राइट। एंड हम मैथ्स को ही according to the sentence use करने वाले हैं यहाँ पर। तो देखिए मुझसे पंगा लेना तुम्हें भारी पड़ेगा तो it will cost you dearly. तो डियरली जब भी हम लगाते हैं उसका मतलब होता है भारी पड़ना। It will cost you dearly messing up with me.
Right तो सेंटेंस हो गया it will cost you dearly messing up with me क्योंकि देखिए यहाँ पे आ, हमने वर्ब यूज़ की है भारी पड़ेगा तो भारी पड़ने के लिए हम यूज़ करेंगे कॉस्ट राइट तो it will cost you dearly messing up with me मुझसे पंगा लेना तुम्हें भारी पड़ेगा। लेकिन अगर ये सेंटेंस ऐसे होता कि मुझसे पंगा लेना तुम्हें भारी पड़ सकता है तो सकता है राइट तो वहाँ पे आ, हम कैन का यूज़ करेंगे एंड वो हो जाएगा sentence it can cost you dearly messing up with me अब देखिए ये जो मैसिंग अप विद मी है इसे आप सेंटेंस के स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते हैं सेंटेंस में कैसे? ये ऐसे भी हो सकता है messing up with me will cost you dearly तो फिर हमें इट लगाने की कोई नीड नहीं होगी तो सीधा हम सेंटेंस बना देंगे messing up with me will cost you dearly तो ऐसे भी आप इसे बना सकते हो। नेक्स्ट देखिए, तुम बिना मतलब मुझसे पंगा ले रहे हो। अब देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है, राइट तो तुम बिना मतलब मुझसे पंगा ले रहे हो, you are messing up with me without any reason, right तो सेंटेंस हो गया you are messing up with me without any reason. Without any reason means बिना मतलब, तो बिना मतलब तुम मुझसे पंगा ले रहे हो। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि भाई तुम बिना मतलब मुझसे पंगा क्यों ले रहे हो, why are you messing up with me without any reason, तो ऐसे आप सेंटेंसेस को बना सकते हैं। बस आपको याद रखना है कि जब भी पंगा लेने की बात होगी तो आपको यूज करना है मैस अप, राइट। होप समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देख लेते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है अगर ऐसी बात है तो, तो इसके लिए हम इंग्लिश में फ्रेज यूज करेंगे if that is the case, right. तो इसके लिए हम क्या यूज करने वाले हैं, हम यूज करेंगे इफ दैट्स द केस. इसको दैट इज प्रोनाउंस कर लीजिए या फिर दैट्स प्रोनाउंस कर लीजिए, एक ही बात है, राइट। तो देखिए पहला सेंटेंस देख लेते हैं, अगर ऐसी बात है तो मैं वहां नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो ये तो पूरी की पूरी फ्रेज आ गई है। तो इफ दैट्स द केस, मैं वहां नहीं जाऊंगा, I will not go there. तो सेंटेंस हो गया if that's the case comma I will not go there, मैं वहां नहीं जाऊंगा। अब देखिए कोमा, मैं जब भी हिंदी के सेंटेंस में तो आता है, अगर हमें उसे राइटिंग में यूज करना है तो हम लगाएंगे कोमा। तो अगर ये कोमा यहाँ पे लग गया है और उसके बाद दूसरी क्लोज हमने यूज की है तो इसका मतलब होता है तो। लेकिन जब हम स्पीकिंग की बात करते हैं और अगर हमें वहाँ पे तो बोलना हो तो हम एक या दो सेकंड का पोज देते हैं, जैसे if that's the case I will not go there, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे एक छोटा सा पोज दिया है तो उसका मतलब है तो। मैंने बहुत सारे लर्नर्स को देखा है कि वो तो के लिए देन यूज करते हैं, if that's the case then I will go there. तो देन यूज नहीं होता है तो के लिए, हमेशा या तो पोज लगाइए स्पीकिंग में एंड राइटिंग में आप कोमा लगाइए, ठीक है। तो ये सेंटेंस हो गया है। नेक्स्ट देखिए, अगर ऐसी बात है तो तुम्हें आराम करना चाहिए। अब देखिए चाहिए है, यहाँ पे हम किसी को सजेशन दे रहे हैं तो शुड का यूज करेंगे। If that's the case you should take rest.
तो ये हो गया है इफ दैट्स द केस या फिर if that is the case you should take rest, तो तुम्हें आराम करना चाहिए, राइट। अगर इसको पास्ट में हम बोलते कि अगर ऐसा ही था, राइट, तब हम ऐसे कहते अगर ऐसी बात थी तो तुम्हें आराम कर लेना चाहिए था, है ना। तो दोनों सेंटेंस पास्ट में है कि अगर ऐसी बात थी, राइट, ये भी पास्ट में है, तो तुम्हें रेस्ट कर लेना चाहिए था, ये भी पास्ट में है। तो आपको पता होगा कि अगर यहाँ पे हम पास्ट की बात करेंगे तो ये हो जाएगा वॉज, ठीक है। If that was the case you should have, आपको पता होगा कि जब हम पास्ट की बात करते चाहिए था तो शुड के साथ हैव का यूज करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। आपको पता है कि हैज हैव हैड सबके साथ मेन वर्ब थर्ड आती है, तो ये हो जाता you should have taken rest, you should have taken rest. तो ऐसे आप यूज कर सकते हो, ट्रांसलेशन के ऊपर डिपेंड करेगा इनको यूज करना। नेक्स्ट देखिए, अगर ऐसी बात है तो तुम रहने दो, ठीक है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो if that's the case you let it be, right. तो सेंटेंस हो गया इफ दैट्स द केस, अगर ऐसी ही बात है तो यू लेट इट बी, तुम रहने दो। कुछ भी काम अगर हो, कोई काम करने के लिए बोला गया हो, अच्छा तुम रहने ही दो, अगर ऐसी बात है तो मैं खुद कर लूँगा, I will do it myself. तो ऐसे आप बहुत सारे सेंटेंसेस बोल सकते हो। तो बस आपको याद रखना है इस फ्रेज की इंग्लिश एंड इस फ्रेज की इंग्लिश है if that's the case. Hope समझ में आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज कर लेते हैं, दैट इज मजबूरी में। मजबूरी के लिए हम इंग्लिश में फ्रेज यूज करते हैं आउट ऑफ नेसेसिटी या फिर आउट ऑफ कंपल्शन। अब देखिए यहाँ पे भी लर्नर को एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है। अब क्या देखिए, बहुत बार क्या होता है कि हमें पता होता है कि मजबूरी को हम कहते हैं कंपल्शन, राइट, या फिर हम कहते हैं नेसेसिटी। लेकिन अब वो क्या करते हैं लर्नर्स, ये करते हैं कि इन कंपल्शन, इन नेसेसिटी, अगर भाई क्यों माइंड में एक कॉन्सेप्ट बसा हुआ है कि जहाँ पे भी मैं आ जाए इन लगा दो, बट ये गलत है। अगर आप इस फ्रेज को यूज करते हो तो इसके लिए हमें लगाना पड़ेगा, या तो हम लगाएंगे आउट ऑफ कंपल्शन या फिर हम लगाएंगे आउट ऑफ नेसेसिटी, राइट। तो आप ऐसे मत लगाइएगा कि इन कंपल्शन या फिर इन नेसेसिटी। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि मजबूरी के लिए हम नेसेसिटी भी यूज करते हैं, कंपल्शन भी यूज करते हैं, राइट। एंड इसके साथ हम लगाएंगे आउट ऑफ। आई थिंक आप अपने माइंड में इस बात को रखोगे। तो पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है मैंने यह सब मजबूरी में किया। तो देखिए अगर आपको सेंटेंस अच्छे से आते होंगे तो आप देखते ही पहचान गए होंगे कि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। And I think you know very well that in past indefinite sentence we use verb second, right. Past indefinite में हम वर्ब सेकंड का यूज करते हैं पॉजिटिव सेंटेंसेस में। अब ये वही सेंटेंस है, तो चलिए ले लेते हैं। मैंने यह सब मजबूरी में किया, राइट। तो आप इसे ऐसे लिख लीजिए कि I did all this out of compulsion, या फिर आप इसको ऐसे बोल लीजिए I did all this out of necessity. Choice आपकी है, जो भी आपको ईजी लगे तो वो आप यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगी कंपल्शन, बिकॉज नेसेसिटी तो एक थोड़ा ऑर्डिनरी सा वर्ड हो गया है जो हम काफ़ी पहले से बोलते आ रहे हैं, तो कंपल्शन आई थिंक थोड़ा सा गुड साउंड करेगा स्पीकिंग में, राइट। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं।
उसे मजबूरी में वहाँ जाना पड़ा। अब देखिए, अगर आपको ये वाला कॉन्सेप्ट आता है कि पड़ा, आपको पता होगा कि अगर हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में सेंटेंस बोलते हैं प्रेजेंट में, तो ये हो जाता है कि मुझे वहाँ जाना पड़ता है, ठीक है। पास्ट का बोलेंगे तो ये हो जाएगा मुझे वहाँ जाना पड़ा, एंड अगर फ्यूचर का बोलेंगे तो ये हो जाएगा कि मुझे वहाँ जाना पड़ेगा। तो ये एक अलग ही कॉन्सेप्ट है, ये आपको आना चाहिए। और आप देखते भी हो कि ऐसे सेंटेंसेस हम दिन में बहुत बार यूज़ करते हैं। तो इनका एक अलग ही कॉन्सेप्ट होता है जिसमें हम प्रेजेंट में हैज़ टू हैव टू का यूज़ करते हैं, पास्ट में हैड टू का यूज़ करते हैं, एंड फ्यूचर में विल शैल हैव टू का यूज़ करते हैं अकॉर्डिंगली, राइट। एंड ये है पास्ट का, तो अगर ये पास्ट का है तो हमें इसमें यूज़ करना है हैड टू का, राइट। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं सेंटेंस को। He had to go there out of compulsion, right. तो हमने हैड टू का यूज़ किया इसको, राइट। तो सेंटेंस हो गया he had to go there out of compulsion, उसे वहां मजबूरी में जाना पड़ा। और अगर ये होगा कि उसे वहां मजबूरी में जाना पड़ेगा, he will have to go there out of compulsion, मुझे मजबूरी में वहां जाना पड़ता है, I have to go there out of compulsion. तो ऐसे आप सेंटेंसेस को फॉर्म करोगे, ठीक है। तो बस ये कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए। एंड याद रखिएगा, इन द कंपल्शन मत कीजिएगा, आउट ऑफ कंपल्शन कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, क्या यह सब तुम मजबूरी में कर रहे थे? अभी पास्ट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है एंड पास्ट कॉन्टिन्यूस में हम लगाते हैं वॉज वर एंड वर्ब की फोर्थ फॉर्म। अब देखिए क्या से स्टार्ट है, तो हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में यूज करेंगे। सब्जेक्ट इसमें तुम है तो तुम के अकॉर्डिंग हम वर का यूज करेंगे। क्या तुम यह सब मजबूरी में कर रहे थे? Were you doing all this out of compulsion, right. तो सेंटेंस हो गया were you doing all this out of compulsion, क्या तुम यह सब मजबूरी में कर रहे थे? और अगर ये प्रेजेंट का हो जाए कि क्या, क्या यह सब तुम मजबूरी में कर रहे हो, are you doing all this out of compulsion, right. तो ऐसे सेंटेंसेस आप यूज कर सकते हैं। बस आपको पता होना चाहिए कि अगर मजबूरी में हमें यूज करना हो तो हम यूज करेंगे आउट ऑफ कंपल्शन या फिर आउट ऑफ नेसेसिटी। होप आपको समझ में आ गया होगा। एंड जितने भी फ्रेजेस मैंने आज आपको बताए हैं, आई थिंक आपको समझ में आ गए होंगे। और मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि जो चार फ्रेजेस मैंने एक्सप्लेन किए हैं आज, तो आपको सबसे ज़्यादा हेल्पफुल कौन सा लगा है, कौन सा आप ज़्यादातर अपनी लाइफ में यूज़ करते हो या फिर आगे करने वाले हो, राइट। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.